क्या raghuvardas अपनी हारी हुई बाजी को पलटने की तैयारी कर रहे हैं? क्या उड़ीसा राज्यपाल की कुर्सी छोड़कर raghuvardas jharkhand में विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे, या फिर इस बार भाजपा raghuvardas की जगह saryu rai के जरिए जमशेदपुर पूर्वी विधानसभा क्षेत्र में बाजी मार लेगी? क्या congress कोई बड़ा गेम खेलकर सालों बाद jamshedpur में वापसी करेगी? दरअसल साल 2019 के चुनाव में जमशेदपुर पूर्वी विधानसभा सबसे हॉट सीट बन गई थी, क्योंकि तब वह तत्कालीन मुख्यमंत्री raghuvardas की सीट थी, जिस पर उन्हीं की सरकार में मंत्री रह चुके saryu rai ने ताल ठोक दिया था। raghuvardas की खिलाफत करते हुए उन्हीं की सीट से saryu rai निर्दलीय खड़े हो गए थे। दोनों के बीच कड़ा मुकाबला देखने को मिला था और आखिरकार saryu rai ने मुख्यमंत्री रहे raghuvardas को उन्हीं की सीट से हराकर बाजी मार ली थी। मतलब एक निर्दलीय प्रत्याशी ने मुख्यमंत्री को हरा दिया था, जो कि एक ऐतिहासिक घटना बन गई थी। तब से लेकर अब तक saryu rai इस सीट पर काबिज हैं। हाल के समय में उन्होंने jdu में शामिल होकर निर्दलीय का तमगा अपने सिर पर से हटा लिया, क्योंकि उन्हें भी भली भांति पता है कि बार-बार परिस्थितियां समान थोड़ी ही रहेंगी। वैसे भी जमशेदपुर पूर्वी विधानसभा सीट पारंपरिक रूप से भाजपा और raghuvardas की ही सीट मानी जाती है। भाजपा के अस्तित्व में आने के बाद से ही इस सीट पर लगातार कमल खिलता रहा है। साल 1985 को छोड़ दे तो 1980 से लेकर 2014 तक लगातार भाजपा ने यहां पर बाजी मारी है। दरअसल यहां का जातीय समीकरण भी बहुत हद तक भाजपा के पक्ष में जाता दिखाई देता है, क्योंकि ये पूरा शहरी इलाका है। और तो और यहाँ कई बड़ी-बड़ी कंपनियां जैसे टाटा स्टील, टाटा मोटर्स, जुस्को है, जिसके वजह से इस विधानसभा क्षेत्र के विकास के लिए विधायकों को काफी कम मशक्कत करनी पड़ती है। जमशेदपुर पूर्वी विधानसभा सीट से सबसे ज्यादा बार विधायक रहने वालों में भी नाम raghuvardas का ही है, जिन्होंने 5 बार तक लगातार यहां कमल खिलाया। इस वजह से raghuvardas का नाम राज्य के उन नेताओं में शुमार है जो सबसे अधिक समय तक विधायक बने रहे हैं। तो क्या एक बार फिर से भाजपा raghuvardas को jharkhand की पॉलिटिक्स में लाने की तैयारी कर रही है? क्या जमशेदपुर पूर्वी विधानसभा से उन्हें फिर से चुनाव लड़ाया जाएगा? और क्या एक बार फिर से raghuvardas और saryu rai के बीच में कड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा?
ये सवाल पिछले कुछ समय से लगातार सुर्खियों में बने हुए हैं। पहले ये संभावना जताई जा रही थी कि चुनाव निकट आने के बाद raghuvardas झारखंड की राजनीति में वापसी कर सकते हैं, लेकिन हाल ही में असम के मुख्यमंत्री और झारखंड में भाजपा के चुनाव सह प्रभारी hemantabiswasarma का एक बयान आया, जिसमें उन्होंने संकेत दिया है कि raghuvardas की अभी झारखंड की राजनीति में वापसी नहीं होगी। दूसरी तरफ राजनीतिक हलकों में ये भी चर्चा है कि raghuvardas अपनी राजनीतिक जमीन को बचाने के लिए हर संभव प्रयास करेंगे। ऐसी भी चर्चा है कि इस बार के चुनाव में raghuvardas की सीट पर उनके बेटे या बहू चुनाव मैदान में उतर सकते हैं, लेकिन इस बात में भी कोई खास वजन नहीं लगता है, क्योंकि गठबंधन के तहत ये सीट सिटिंग विधायक saryu rai को देने की संभावना सबसे अधिक है। माना जा रहा है कि saryu rai के jdu में शामिल होने के दो कारण थे। पहले उनकी आरएसएस की विचारधारा, जिसने अब भी उन्हें भाजपा से अप्रत्यक्ष रूप से जोड़े रखा है। दूसरी जमशेदपुर पूर्वी सीट, जिसे वह किसी भी हाल में अपने कब्जे में करना चाहते हैं। अगर एनडीए ये सीट jdu को दे देती है तो तय है कि यहां से saryu rai ही चुनाव लड़ेंगे और raghuvardas से उनका मुकाबला नहीं हो पाएगा। अभी केंद्र सरकार में भी jdu का समर्थन bjp के लिए महत्वपूर्ण है। ऐसे में bjp नेतृत्व सिर्फ जमशेदपुर पूर्वी सीट के लिए jdu को नाराज नहीं करेगी। वहीं दूसरी तरफ इस शहरी विधानसभा क्षेत्र में congress को एक बार फिर से कड़ी मशक्कत करनी पड़ सकती है। बहुत संभव है कि जमशेदपुर पूर्वी विधानसभा सीट हमेशा की तरह गठबंधन के तहत congress के ही खाते में जाएगी, क्योंकि ज्यादातर जनरल सीटों की जिम्मेवारी congress को ही थमाई जाती है। इस बार पूर्व सांसद डॉक्टर ajaykumar jamshedpur पूर्वी सीट से congress में टिकट के लिए मजबूती के साथ दावा ठोक रहे हैं। ajaykumar ने स्पष्ट कहा है कि अगर पार्टी मौका देती है तो वे जमशेदपुर पूर्वी सीट से चुनाव लड़ेंगे। डॉक्टर ajaykumar वर्तमान में congress वर्किंग कमेटी के सदस्य हैं और झारखंड में congress के बड़े चेहरों में से एक माने जाते हैं। साल 2011 में उन्होंने राजनीति में प्रवेश किया और जमशेदपुर लोकसभा सीट से bjp प्रत्याशी को हराकर सांसद बन गए। 1985 में एमबीबीएस की उन्होंने डिग्री हासिल की और साल 1986 में आईपीएस बन गए। jamshedpur में क्राइम कंट्रोल में डॉक्टर ajaykumar ने अपनी अहम भूमिका निभाई है। तो इस बार के विधानसभा चुनाव में saryu rai वर्सेस raghuvardas की जगह saryu rai वर्सेस ajaykumar देखने को मिल सकता है। वैसे इस पर आपकी क्या राय है, ये हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे जरूर से लाइक और शेयर करें। हमारे चैनल loktantra19 को फेसबुक पर फॉलो और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारा एक और चैनल है द ग्राम सभा, उसे भी जरूर से फॉलो और सब्सक्राइब कर लें। फिलहाल लेते हैं अलविदा, जोहार।